तो भाई काफी टाइम हो चुका है, Redmi ने अपना Note 13 सीरीज जो है, इंडिया में लॉंच कर दिया है, और अभी तक कि उसकी जाधी वीडियो मैंने बनाई लिए, मेरे पास ये Redmi का Note 13 Pro जो है, कैसा फोन है, experience कैसा इस फोन को यूज करने का सारी चीज़े इस वीडियो में बताने वाला हूँ, मारे नमीज जहीर एंड देस दे फुल रिव्यू अफ डिस रेड्मी नोट 13 प्रो, सौ लेट्स बेगें, अब ही पिछले कुछ टाइम से मैं ये वाला फोन भी यूज कर रहा हूँ और फिर कभी कबार ये फोन भी यूज कर रहा हूँ, तो दोनों मिक्स यूज हो रहा है, समसंग का वो अल्टरा है आपको पता है, उसके साथ में ये यूज कर रहा हूँ, मतलब आप समझ रहा हूँ, तो प्राइस में लगबग लगबग सत्तर पचत्तर हजार रुपय का डिफरेंस है यहां पर, तो वो रफरेंस याद रखना, अब उसका मतलब ये नहीं कि भाई 75 रुपय के फोन का एक लाख रुपय के लेवल का ये फोन है, उसके बावजूद भी ये बात बोल चकता हूँ भाई, नो नॉंसेंस स्मार्ट फोन है भाई, कुछ भी फ्रिल नहीं, कुछ भी ऐसा फालतू की जो गिमिक्स होती है न वो एड नहीं करे गए है, उसके अलावा भी फोन बहुत जादा अच्छा है, देखो पूरा प्लास्टिक का फोन है, बहुत ही जादा मस्बूत है, पिछे ग्लास है, आगे भी ग्लास है और आगे जो ग्लास है वो गोलिला ग्लास विक्टस है, आईपी 54 की वाटर रेजस्संस रेटिंग आती है, और उसके साथ में 187 क्राम का वेट है, बहुत अच्छे से वेड बैलन्स किया है, 8 mm की थिकनेस है, इन हैंट फील बहुत अच्छा है, पूरा जो साइड का फ्रेम है वो फ्लाट है, बाकि बहुत बड़ा फोन नहीं है, तो अच्छे साथ में बैठता भी हो, काफी जाता लाइट वेट होने के से बहुत अच्छा एक्स्पिरियेंस आता है, हाला कि जो डिजाइन है वो बहुत जाता पूरा नहीं है, बाई 1.5 की रेजूलूशन है पहली बात तो, दूसरी बात ये एक प्रॉपर 120 हर्ट एमोलेट डिस्प्ले है, वो भी 12 बिट है, आइक 10 बिट या 12 बिट है, वो वैसे भी फराइट नहीं पड़ता इतना जादा, इतने छोटे स्क्रीन पर पता नहीं चलता है, लेकिन ये एक 6.67 इंच की स्क्रीन है, एन इट इस एन अमेजिंग डिस्प्ले भाई, 18.00 की पीक ब्राइटनेस है, मैंने जितना इसको यूस करा ना मेरे को प्रॉपर ये एक 50,000 वाले फोन का मजा देता है भाई, भले ये एक फ्लाइट डिस्प्ले है, लेकिन बहुत ही अमेजिंग है, इसके डिस्प्ले की कितनी भी तारीफ करों कम है, भाई कोई भी कलर्स हो गया, साचूरिशन हो गया, जो बाकी पैरामेंटर होता है डिस्प्ले के सारे इसने परफिक्टली एकदम उस पर खरा उतरा है, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा इसका डिस्प्ले क्वालिटी, वह बहुत ही सौर्टेड है ठीक है, अच्छी परफॉर्मेंस है आपको अच्छी बूलूँगा कि आज के समाने में 20-25 जार वाले फोन भी इतने अच्छे हो गए है कि उसमें lagginess वाला इश्यू और यह सारे इश्यूस नहीं देखने को मिलता है, बहुत अच्छी चीज़ है, कितना फास्ट है, स्मूध है, एप ओपनिंग करना हो गया, बहुत ही जादा फास्ट और स्मूध तरीके से काम करता है, मेरे को काफी अच्छा लगा भाई, इसके अंदर कहीं से मेरे को अथा performance में आईसा नहीं लगा कि कमी है, समझे लो, ऐसा कहीं नहीं लगा कि मैं multiple application यूज़ कर रहा हूं, तो phone lag कर रहा है, एक 25-30,000 पर का phone जैसा चलता है, वैसा यह अराम से चलता है, बिना लेके कोई दिक्कत नहीं आती, इवन अगर आप गेम खिलता हो तो अच्छी खासी gaming ये phone करवा देगा, आपको ज़्यादा problem नहीं आएगा, यहां पर इन लोग में बहुत अच्छा अच्छा system दे दिया है, जैसे मैं आगर 120 पर रखता हूं, तो यहां पर मैं कोई option है, ज़्यादा अच्छा software है इस बार इन लोग का, हाला के यह Android 13 पे आता है, विच आइ परसनली डू नोट लाइक, क्योंकि भाई अभी सब phone के अंदर Android 14 आता, अभी इन लोग Android 14 का अपग्रेड देंगे HyperOS वाला, फिर बोलेंगे भाई हमने एक पूरा प्रॉपर अपडेट डिया, लेकिन भाई, लाँच करते टाइम वह HyperOS देना चाहेता है इसके अंदर, कोई एक चीज है, लेकिन जहां software के बाद करूँ भाई, इसके अंदर बहुत सारे कचरा भरके हुए आया था, उसको आप easily install कर सकते हो, सारी चीज है, मैंने आपको starting में बताया, कोई भी दिक्कत नहीं है, उस चीज में install करना, एक पांच मिनट का process है, उसके बाद भाई, फोन बहुत ही जादा clean हो जाता है, और जो software है, वो मेरे को बहुत अच्छा लगा, लेक बग बग वगएरा में को नहीं notice वे, और बहुत स्मूध है, जिटर फ्री है, बहुत मज़दार experience सा software का, तो मैं MIUI का वापस से fan होते जाए, अब इन लोग MIUI को बहुत अच्छा कर दे है, और Hyper OS तो भाई, सोने पे सुहाग आइड कर रहे है, तो मेरे को बहुत पसदना है, software से जादा में कोई शिकायत नहीं, पाकि cameras की बा वगरा आजाता है, और जो quality है, वो भी काफी अच्छी है, फोटा सा natural side में colors इसके हैं, बट I personally do not mind that, color जो quality है फोटो की वो अच्छी है, बट dynamic range थोड़ी better की जासे, जैसे आप देख रहे हो, यहाँ पे full यलो color है पूरा whitish हो गया है, बट ठीक है, ऐसा बुरा ही नहीं है, यह 1x है, इसको आप 4x में punch in कर सकते हो, because of 200 megapixel resolution, यहाँ पर quality अच्छी निकल के आ रहे है, ऐसा कोई problem नहीं है भाई, तो even जब human subjects की photo लो, तो वो भी बहुत अच्छी निकल के आती है, not bad at all, portrait photos जो है, वो भी decent है, portrait photo में quality हो थोड़ी ती down हो जारी, पता नहीं क्यों और जो portrait photos, उसको definitely improvement की जरुत जारी से आप लोग देखे रहे हो, जो पीछे के side में dynamic range है, वो इतनी खास में को लगी नहीं देखो, पीछे के side में dynamic range थोड़ा सा और better किया जा सकता है, but overall जो photo है, वो decent है, मैं है सब बोलूँगा, बाकि का 200 megapixel वाला camera दिखाना जाँगा, जैसे आप आप उससे ले सकते हो, बाकि जो ultra wide camera है, 8 megapixel का, वो भी decent है, आपका काम चला देगा, मतलब ऐसा कुछ वाव नहीं है, बट बुराई भी नहीं है, natural photos है, अच्छा कासा photo लेता है, dynamic range भी decent है, अगर बाकि front facing camera जो है, वो सही है, मतलब उसमें जादा में को problem देखनी हूँ है, natural colors है, शापने सगर भी सही है, overall अगर अब देखो गे तो बुरा ही नहीं है, अचला काम चल जाएगा, अच्छा नहीं है, आपको बहुत साथा बाप camera मिल रहा है, okay, so guys, यह video जो है, यह 4K में रिकॉर्ड हो रहा है, 4K में यहाँ पर stabilization जो है, वो में को थोड़ा सा यहाँ प stabilization यहाँ पर stabilization एक थोड़ा सा जादा बैटर इंप्रूव हो किया है, stabilization and dynamic range तो kind of similar है, and जो quality है video की वो भी सही है, focusing जो है वो बहुत सही है, थोड़ा सा struggle कर जहाँ है, बढ़ ठीक ऐसा कुछ जादा बुरा ही नहीं है, थोड़ा slow तो है focusing, अड़े बाई, tap करना पड़ता है, आप करने फटाक से focus करता है, यह जो है यह ultra wide है, अब ultra wide से आप 1080p में ही video record कर सकते हो, कुछ इस तरह की video बना ले तबाई, ultra wide camera, not bad, I mean, काम तो चल जाएगा आपका, अगर आप व्लॉग उगरा करोगे तो कुछ इस तरह आप लॉग कर सकते हो, ultra wide है है, बाकि अगर आपको front facing camera यूज करना है, तो उसका quality कुछ असरा का है, यहां पर front facing camera की जो stabilization है, वो इतनी में को खासी नहीं लेगी, लेकिन crop in तो किया है, stabilization ठीक ठाक है, और जो वापिंग effect है, वो सब यहां पर नहीं है, तो ठीक है, what do you think about this quality, तो भाई, overall अगर बात कीज़े तो cameras are good, ऐसा नहीं प्लस 67W की fast charging है, इन लोग ने SOT का system ही निकाल दिया, लेकिन जितना मैंने use करा भाई, I love the battery life of this phone, भाई, जो उसका processor है, वो बहुत ज़्यादा efficient है, प्लस इसके अंदर battery भी 5100M, तो बहुत ही तगड़ी battery life मिलती है, almost देड़ देड़ दिन की battery life आपको इसके अंदर आराम स तो दोनों चीज़ भी यहाँ पर अच्छी है, बात करें sound quality तो भाई, इसके अंदर stereo speakers आते हैं, बहुत यह awesome है, अच्छा सिर्फ sound quality ही नहीं, इसके हैं जो haptics है वो भी बहुत amazing है, हर जगे इन लोग ने implement करका है, जैसे मैं sound का जो यह बटन है उसको उपर निचे करता हू आयर ब्लास्टर मिल गया है, तो यह चीज़ सोने पर सुआ गया है, प्लस headphone jack भी मिलता है भाई, तो अगर आपके अफ़ पुराने headphone पड़े वे हैं, भाई, यह लव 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 बहुत amazing है, प्लस इसके अंदर MIUI dialer आता है, call बगरा करके दिखा, earpiece से sound बहुत अच्छी आती तो यहां पर देखो, इधर पर नीचे के side भी हैं, थोड़ा सा उपर होना चीए, पड़ यहां पर भी बुरा नहीं है position, बाके देखो, अज़ा टच करते ही खुल जाता है, इसके अंदर multiple animation का option है, टच करो, तुरंत खुल जाता है, लेकिन fast खुल जाता है, कोई जाता शिक अगर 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 आपको यह 22,000 में मिल जाता है, तो फिर अच्छा प्राइज है, लेकिन overall अगर बात की जाता है, तो एक no nonsense phone है, बढ़िया है, अच्छा experience देता है, कोई जाता शिकायत ने आगी आपको, सारी चीज़े बहुत balanced है, तो अच्छा मेरे को phone लगा, सारी फिल्ड में अच्छा अच्छा balance experience देता है, विच आ परसनली लाइक है, तो यह था Redmi Note 13 Pro का मेरा review, I hope आपको अच्छा लगा होगा, अग बुक समुआ झाज को अच्छा एल्स प्काइब स्भवा एल्स इनल पधी जगे कि वहाऊ इनimal है जो झाले को भी होगा हमान अच्छा एला को आपको, सक usually there, कह बहरा जयुआ gettin